Asalam.o.alikum, Menu Meal की तरफ से Arjumand Mansoor आपको खुशामदीद कहती हैं। आज मैं अपने किचन में आपके लिए बनाने जा रही हूँ चाय के साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त सी और बच्चों की पसंदीदा एक डिश मैं बना एक recipe आपको दे रही हूँ जो है टेक्सास पोटैटो wedges. इसको बनाने के लिए जो हमें अज्जा चाहिए उसके लिए लाजमी बात है कि क्योंकि Potatoes के इस्तेमाल हो रहे हैं तो ये छः बड़े आलू हैं जिन्हें ये देखिए मैंने इस तरह से पील ऑफ करके काट के रखा हुआ है। एक अंडा है और हाफ कप मेरे पास जो है वो दूध है। अच्छा, जो जो स्टेप करती जाऊंगी वो वो मसाले आपको दिखाती चली जाऊंगी। तो सबसे पहले हमें ये एक अंडा और ये दूध मिलाकर अच्छी तरह इसको आपस में मिक्स करना है और फेंटना है। तो ये मैं फेंट के आपको दिखाती हूँ जी। तो ये मैंने अंडा और दूध जो है ये फेंट लिया है अच्छी तरीके से। अच्छा, अब इसे एक तरफ रख दीजिए। अंडा और दूध को फेंटने के बाद यहाँ मैं एक बात ये आपको बताती चलूँ कि मेरे पास जो है ये थोड़े बड़े साइज़ के आलू हैं जो मैंने काटे हुए हैं, तो आपको ज़्यादा लग रहे होंगे लेकिन हैं ये भी छः ही। अच्छा, अब हम इसका ड्राई जो है वो मिक्सचर तैयार करते हैं। ये मेरे पास हाफ कप जो है ये कॉर्नफ्लोर है, ये देख लीजिए, ये मैंने इसमें शामिल कर दिया तमाम का तमाम। इसके बाद मेरे पास जो है ये हाफ टी स्पून जो है, अच्छा ऑरिगेनो मेरे पास पाउडर फॉर्म में है, मैं ये शामिल कर रही हूँ। आपके पास दूसरा वाला होगा तो आप वो शामिल कर दीजिए। ये थाइम है, ये भी हाफ टी स्पून है, ये मैंने शामिल कर दिया। अच्छा, ये चूँकि मैं थोड़ा स्पाइसी बना रही हूँ तो आप चाहें तो एक टीस्पून डाल सकते हैं, लेकिन मैं रेड चिली जो है ये एक टेबल स्पून डाल रही हूँ। हमेशा बताती हूँ कि आप नमक और मिर्च जायके के हिसाब से होता है। और ये एक टीस्पून मेरे पास नमक है। ये तमाम चीज़ों को मैं ये देखिए अच्छी तरीके से एक खुले बर्तन में, इसीलिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि मैंने ये देखिए इसे मिक्स कर लिया है बहुत अच्छी तरीके से। ये देखिए, अच्छा तेल जो है मैंने डीप फ्राइंग के लिए चढ़ा दिया है ताकि वो ज़रा गर्म हो जाए। ये देखिए तमाम चीज़ें जो हैं ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जानी चाहिए, वरना आपका कहीं फ्लेवर जो है वो तेज़ आ जाएगा, कहीं हल्का आएगा। तो बहुत मज़ेदार होते हैं, शाम की चाय के साथ बहुत अच्छे लगते हैं। और वैसे अगर आप बच्चों को बना के देना चाहें, आजकल स्कूल तो बंद हैं, बच्चे घरों में हैं, तो भी ये बड़ी मज़ेदार सी एक डिश है और बच्चों को बहुत इंजॉय करेंगे बच्चे, इसलिए कि आजकल जो है तमाम रेस्टोरेंट तो बंद हैं, तो बच्चों को इंजॉय के लिए ये बनाइए। ये देखिए ये मैंने बहुत अच्छी तरीके से इसको आपस में कर दिया है मिक्स। अच्छा, कि ये जो हमारे पास wedges हैं ना, ये मैंने ये डाले ये इस मिक्सचर के अंदर जो अंडे और दूध का बनाया गया है, इसमें डालने के बाद ये देखिए ये मैंने इनको डिप किया इसके साथ और ये मैंने इसमें डाल दिया। इसी तरीके से इसमें मैं कोट करूँगी इनको और फिर मैं इनको डीप फ्राई करूँगी।
ये देखिए, ये अच्छे से इसके अंदर डालिए, इसको इसमें डिप कीजिए। डिप करने के बाद इस हमारे ड्राई मिक्सचर में इनको शामिल कीजिए। अब ये देखिए, ये मैंने अच्छे से कोट करते कर लूँगी तीन चार को। ये देखिए, ये मैंने इनको कोट किया अच्छी तरीके से। और ये मैंने ऑयल गरम किया हुआ है। ऑयल को मैं तेज़, ज़्यादा तेज़ हो गया, मैंने आँच हल्की कर दी है। अब मैं इसमें ये डालना शुरू करती हूँ। मिक्सचर कम पड़ जाए तो और बना लीजिए। ये देखिए, इस तरीके से इसको फ्राई कीजिए और फिर बच्चों को केचप के साथ या जो भी आप डिप देना चाहें उसके साथ दीजिए। अब मैं आपको निकाल के फ्राई करती हूँ, फिर निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए, ये बस जब इस शक्ल के हो जाएं, और आंच हमें यह बता दूं आपको कि थोड़ी दरमियानी रखिएगा, वरना ये ऊपर से सिक जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। ये देखिए, ये ये देखिए, ये इस शक्ल के हो जाएं तो इन्हें निकाल लीजिए। ये तैयार हैं। मैं अभी और डालती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये शक्ल है इस। दूध पे ढकना लगाओ। अच्छा, अब मैं आपको इसकी फाइनल प्रेजेंटेशन दिखाती हूँ।
तो तैयार है मेरे किचन में आपके लिए बहुत ही मज़ेदार से टेक्सास पोटैटो wedges. ये बनाइए, बच्चे इसको बहुत पसंद करेंगे और इसको एंजॉय कीजिए। इसलिए फिर मैं दोहरा दूं कि स्कूल बंद हैं, रेस्टोरेंट्स बंद हैं, बच्चों की तो फरमाइशें जारी हैं ना, तो बच्चों को फरमाइश के तौर पर ये बना कर दीजिए, बच्चे इससे आपसे बहुत खुश होंगे। तो इंशाल्लाह फिर हाजिर होंगे किसी अच्छी सी recipe के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दी। है मेरे किचन में आपके लिए ये बेहतरीन से और क्रिस्पी से टेक्सास पोटैटो wedges अपने घर में बनाइए मेरे अंदाज में और फिर मुझे बताइए कि ये आपको कैसे लगे, आपके बच्चों को पसंद आए तो ज़रूर मेरे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलिए ताकि मेरी तमाम रेसिपीज़ आपको बआसानी मिल सके। इसके साथ मैं एक बात आपको और बता दूं कि ये डिप मैंने इसके साथ जो सर्व किया है मुझे ये बहुत पसंद है। गार्लिक डिप के साथ, आपको जिस डिप के साथ पसंद हो उस डिप के साथ बच्चों को दीजिए, केचप के साथ दीजिए, चिली केचप के साथ दीजिए, ये हर चीज़ के साथ बहुत जायकेदार लगते हैं। तो इंशाअल्लाह फिर हाजिर होंगे किसी अच्छी सी recipe के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।